आइए देखते हैं कक्षा नाइन्थ गणित प्रश्नावली दो पॉइंट वन। देखिए टू पॉइंट वन, इसको क्या है, इसका सवाल नंबर तीन को देखेंगे। सवाल नंबर तीन है, पैंतीस के घात द्विपद का और सौ की घात के एक पदी का एक एक उदाहरण दीजिए। अब देखिए बोल का रहा है, लिखा ऐसे ढंग से तनी समझ में नहीं आएगा, लेकिन देखिए समझाना हमारा काम है, हमको आपको एकदम अच्छे से समझा देंगे। देखिए पैंतीस को लिखना है घात के रूप में, ठीक ना, लेकिन पद कितने होने चाहिए, दो पद होने चाहिए, पद हमारा होना चाहिए दो। और घात किस पे चढ़ता है, घात को वो चढ़ी तो के पर चढ़ेगा, तो वो चर पे चढ़ेगा, ठीक है। तो देखिए हमको दो पहले तो बताना है, इसका एक एक उदाहरण बताना है। देखिए एक एक उदाहरण लिखा है, पहले इसके दो पद ही बताना है, दो पद में पैंतीस को घात के रूप में लिखना है। अब समझिए पैंतीस को घात के रूप में, और घात किस पर चढ़ता है, तो चर संख्या पर, तो एक हमको चर लेना जरूरी है, ठीक है। लिख लीजिए टू एक्स, आप अपने इच्छा अनुसार कुछ लिख सकते हैं, और इस पर बस पैंतीस घात जरूरी है, माइनस तीन, पद कितना हो गया, एक दो, दो गो पद में हो गया, एक ही उदाहरण लेना था, आप जो मन वो ले सकते हैं। अब देखिए दूसरा एगो उदाहरण ले लेंगे। अब दूसरा बोलिए, देखिए फिर से देख लेते हैं सवाल को, सौ घात के एक पदी का, यानी कि सौ को घात के रूप में लिखना है, और घात किस पे चढ़ता है, घात चढ़ता है चर पे, तो कोई भी एक चर लीजिए, वाई ले लीजिए, जेड ले लीजिए, ए ले लीजिए, बी ले लीजिए, पी ले लीजिए, आपको जो अच्छा लगे वो ले लीजिए, और उस पर घात कितना लिख देंगे, सौ लिख दीजिए, ये हो जाएगा उत्तर। इसमें कुछ था कुछ नहीं था, बस इतना ही, यही दोनों इसका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। इसमें दो पद बोला था, इसमें पद एक बोला था, तो एक पद इसमें एक ही पद है, पद कितना है, एक है। अगर प्लस माइनस लगा लेंगे तो पद दो हो गया। अब दिमाग में सवाल आएगा यहाँ पर दो लिखे यहाँ पर नहीं लिखे, अरे बबुआ लिख सकते हैं, ये तीन लिख दीजिए, चार लिख दीजिए, मगर गुणा के रूप में प्लस माइनस नहीं होना चाहिए। अगर प्लस माइनस होगा तो वो क्या बन जाएगा, प्लस माइनस होगा तो दो गो पद बन जाएगा, ठीक ना। इसलिए प्लस माइनस ना गुणा लिख सकते हैं, भाग भी नहीं लिखेंगे, लिखेंगे तो सिर्फ सॉरी भाग लिख सकते हैं, मगर भाग लिखेंगे तो इसको बटे में लिखेंगे, ठीक ना। वाई ऊपर ही रहना चाहिए, माइनस में नहीं जाना चाहिए। इतना याद रखिए कि जब बहुपद बनाना है तो घात हमेशा पूर्ण होना चाहिए, ठीक है। धन्यवाद।